Rahulvaidya दूसरी बार घर के अंदर एंट्री ली है। मुझे लगता है कुछ हद तक वो सही कर रहे हैं। हालांकि वो एक बंदे को बहुत ज़्यादा उसके ऊपर पड़ गया, वो है एजाज़। लेकिन हाँ, जो घर के अंदर गाली गलौज चली थी, आ, बहुत ज़्यादा लोग कह रहे थे कि भाई आ, बहुत गालियाँ दे रही है राखी, बहुत गालियाँ दे रही है, और लोगों ने कहना कि माना भी। और जब राखी को अपनी गलती पता चली तो वो सिंपली जो है सीधे सीधे गई और उन्होंने जो है माफ़ी भी मांगी निकी से, और लेकिन निपिन निकी ने जो माफ़ी नहीं किया। अब बंदा उससे ज़्यादा क्या कर सकता है बिग बॉस के घर में, आप खुद बताएं कि खुद को खुद ही जेल में डाल दे, ऐसा तो नहीं हो सकता। कोई माफ़ी मांग सकता है। तो सीधे सीधे राहुल ने कहा, हो सकता है आप मुझे मुझसे डिसएग्री करें इस बात पे, लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि राहुल ने सही कहा कि राखी जी अगर आपने कोई गलती की है सॉरी मांगे। अर्शी बार बार उन्हें जो है उल्टी सीधे बातें कह रही थी, पोक कर रही थी, जो भी कह रही थी, मतलब राखी को कि भाई ऐसा कहो वैसा कहो। रुबीना ने एक बार कहा भी कि अब माहौल बहुत गंदा हो चुका है, वो सीधा और सीधा उसने जो है अर्शी के लिए कहा था। लेकिन राखी ने जब माफ़ी मांग ली तो फिर मुद्दा ख़त्म। सीधे कहा राहुल ने आप माफ़ी मांग लो। राखी ने कहा कि मैंने राहुल माफ़ी मांग ली है। तो फिर कहा राहुल ने कि आप खुल के कहो कि मुझे लगता है कि मनु में और निकी के बीच कुछ ना कुछ प्यार का चक्कर मुझे लगता है कि चल रहा है, खुले कहो। राखी ने कहा कि मैंने तो खुला कहा है, तो इसमें इशू क्या है कि इशू क्या आ रहा है? राहुल कहते हैं इसमें तो कोई इशू नहीं है। फिर तो फिर मुझे भी ये बात सही लगी कि हाँ, निकी को जब निकी से किसी ने माफ़ी मांग ली है, निकी माफ़ नहीं करना चाहती, वो अपनी जगह है। लेकिन अगर तुम पूरा समय उसी मुद्दे को लेकर के चलोगे, तुमने क्या किया है इतने साल, तुम ऐसी हो, उसने तो बल्कि फेस के बारे में कहा है राखी के, राखी ने तो वो मुद्दा नहीं उठाया। जब फेस के बारे में कहा था कि तुमने ऐसे स्ट्रेचेस लगाए हैं जो भी है, उसने कहा था गंदी बात है, तो उसका तो राखी ने मुद्दा नहीं उठाया, बल्कि राखी उसका भी मुद्दा उठा सकती थी। लेकिन राहुल ने यहाँ सही कहा, अगर किसी ने माफ़ी मांग लिया आपको माफ़ करना है करो, लेकिन पूरा हफ्ता उस मुद्दे को नहीं उठाओ। और अगर उस मुद्दे को उठाना ही है तो सामने आकर के बात करो, एक बार करो, दो बार करो, बार बार पोक ना करो। निकी बार बार पोक कर रही थी। अब ये कोई नहीं एग्री कर रहा कि जो राखी ने गालियाँ दी थी वो सही थी, वो बिल्कुल गलत थी, बिल्कुल ही गलत थी, तभी तो राखी ने माफ़ी मांगी। बट अगर आपको माफ़ी नहीं करना तो आप अपनी जगह सही हो, वीकेंड के वॉर पे फैसला हो जाएगा बस। और उसके बीच मनु पंजाबी घुस गए, मनु पंजाबी भी अपनी जगह बात कह रहे थे जो भी उन्होंने कहनी थी। वेल, आपको क्या लगता है कि राहुल सही है या फिर आ, मनु पंजाबी? सब्सक्राइब करें, धन्यवाद। मनु पंजाबी नहीं कहूँगा, NIKKITAMBOLI, क्योंकि राखी और NIKKITAMBOLI के बीच मेन है, या फिर आप कह सकते हैं राहुल तंबोली। सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।